प्रोफेसर DN Maurya के shipping paathshaala और students career counselling में आपका स्वागत है। आज मैं Army me agniveer के रिक्रूटमेंट के बारे में बात करूंगा। Army me agniveer को बेसिकली दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहली कैटेगरी जो लड़के 12th पास किए हैं और दूसरी कैटेगरी जो लड़के 10th या 8th क्लास पास किए हैं। तो जो 12th पास करते हैं उसमें दो सब कैटेगरी होती है। पहले को बोलते हैं टेक्निकल, agniveer technical, और दूसरे को बोलते हैं agniveer office asstt. जो 10वीं पास करके आते हैं उसमें बेसिकली दो कैटेगरी होती है, एक होती है जनरल ड्यूटी और दूसरी होती है ट्रेड्समैन। आज मैं इस वीडियो में सिर्फ 12th पास बच्चों की बात करूंगा जो कि कैटेगरी ए में आते हैं और वी कैन से जो कि टेक्निकल और ऑफिस असिस्टेंट कैटेगरी में आते हैं। इनके लिए एलिजिबिलिटी क्या होती है, उसके लिए पहला चीज़ है आपका शैक्षणिक योग्यता, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है। तो इसके लिए टेक्निकल agniveer के लिए आपको 10+2 मतलब 12वीं पास होना चाहिए। 10+2 मीन्स 10वीं पास और 10वीं के बाद 2 साल का और कोर्स, उसको बोलते हैं इंटरमीडिएट। सो 10+2 पास होना चाहिए किसी भी राज्य के बोर्ड से जो रिकॉग्नाइज हो, और इसके लिए आपको पीसीएम के साथ होना ज़रूरी है। पीसीएम मीन्स फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स साथ में होना चाहिए। और एग्रीगेट आपका 50% मतलब औसत मार्क्स 12वीं में 50% होना चाहिए, और इसके अलावा हर सब्जेक्ट में आपका 40% मार्क्स होना चाहिए। तो ये एलिजिबिलिटी है उनके लिए जो कि किसी बोर्ड से, स्टेट बोर्ड से पास होते हैं, that is 10+2, PCM, 50% aggregate और 40% कम से कम हर एक सब्जेक्ट में अलग-अलग, तब वो इसके लिए एलिजिबल होंगे। अगर आप सेंट्रल बोर्ड से हैं तो भी वही चीज़ होगी, C B S E, I C S E, same formula apply होगा। लेकिन अगर आप ओपन स्कूल से हैं, एन आई ओ एस, ये भी सेंट्रल बोर्ड में आता है, national institute of open schooling, तो इसके साथ आपके पास ITI का 1.5 ईयर का Diploma होना चाहिए। या अगर किसी दूसरे बोर्ड से आपने 10th पास किया है और कम से कम 50% मार्क्स है, 40% आपका इंग्लिश, मैथ्स और साइंस में है, और साथ में आपने 2 साल का ITI कर रखा है, तब भी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। सो 10th प्लस ITI 2 साल का, इसको भी 12th कंसिडर करते हैं, तो यहाँ पर भी आप एलिजिबल होंगे।
और मान लीजिए आपने ITI न करके दो तीन साल का पॉलिटेक्निक किया है, Diploma किया है, तब भी आप एलिजिबल होंगे। तो बेसिकली तीन तरह की एलिजिबिलिटी है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में। फर्स्ट, किसी भी बोर्ड से ten plus two P C M के साथ फिफ्टी परसेंट मार्क्स और हर सब्जेक्ट में कम से कम फोर्टी परसेंट। दूसरा, सेंट्रल बोर्ड से आपका सेम 12th पास होना चाहिए, P C M fifty percent, overall forty percent in each subject at least. और सेंट्रल बोर्ड से अगर आपने ओपन स्कूलिंग किया है तो साथ में ITI का वन एंड हाफ ईयर का कोर्स होना चाहिए। और अगर आपने ट्वेल्थ नहीं किया है, टेंथ किया है, टेंथ के बाद में दो साल का ITI कोर्स किया है तब भी एलिजिबल हैं, या टेंथ के बाद में दो या तीन साल का पॉलिटेक्निक किए हैं तब भी आप एलिजिबल हैं। ओके, तो यह रहा टेक्निकल के लिए। दूसरा होता है office assistant, Agniveer office assistant. उसके लिए आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए। टेन प्लस टू मीन्स फिर वहीं इंटरमीडिएट और कहीं एच एस सी बोलते हैं, कहीं एस एस सी बोलते हैं। ये किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है, आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स, इसके लिए साइंस ज़रूरी नहीं है। तो किसी भी स्ट्रीम से आप टेन प्लस टू पास किए हैं, लेकिन आपका सिक्सटी परसेंट मार्क होना चाहिए, that is the first class, और हर सब्जेक्ट में कम से कम फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए। इसके साथ ही साथ टेंथ क्लास में आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स इंग्लिश और मैथ्स में होना चाहिए। तो यह एलिजिबिलिटी है उनके लिए जो कि ऑफिस असिस्टेंट का ऑफिस असिस्टेंट agniveer बनना चाहते हैं। बाकी सब क्राइटेरिया सेम रहेगी, सिर्फ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में ये अंतर आएगा जो कि agniveer technical और agniveer office asstt के लिए है। बाकी सब चीज़ें बिल्कुल एक तरह से रहेंगी। तो बाकी चीज़ें क्या है, उम्र, उम्र क्या होनी चाहिए, साढ़े सत्रह साल से लेके इक्कीस साल, कम से कम साढ़े सत्रह साल और ज़्यादा से ज़्यादा इक्कीस साल की उम्र होनी चाहिए। वैवाहिक स्थिति, मार्शल स्टेटस, अनमैरिड होना चाहिए, शादीशुदा नहीं होना चाहिए और शादी करना ट्रेनिंग में अलाउड नहीं होगा। आपने ज्वाइन कर लिया, अनमैरिड हैं, तो चार साल की अगर आप चार साल सर्विस कर रहे हैं, ट्रेनिंग नहीं सर्विस भी, तो अगर चार साल की सर्विस आपकी है तो उस पीरियड में आप शादी नहीं कर सकते, ये परमिशन नहीं मिलेगा। मेडिकल फिटनेस, आपको मेडिकल टेस्ट के समय ये सब देना पड़ेगा। एग्ज़ाम पास करने के बाद मेरिट में आते हैं तो आपको इस फिटनेस के लिए दौड़ाया जाएगा, लॉन्ग जंप कराया जाएगा, उठा बैठक कराया जाएगा, बैंड स्ट्रेच कराया जाएगा, पैरों के बीच की दूरी देखा जाएगा खड़ा होने पर। तो ये सब चीज़ें जो है मेडिकल फिटनेस में आएंगी एग्ज़ाम पास करने के बाद। इसके अलावा आपका हाइट, वेट और चेस्ट भी देखते हैं। तो पूरे देश को सिक्स रीजन में डिवाइड किया हुआ है इसके लिए, हाइट, वेट और चेस्ट के लिए। वो रीजन होते हैं जैसे west Himalayan region, जिसमें जे एन के हिमाचल प्रदेश होते हैं। फिर आपका आएगा ईस्टर्न हिमालयन रीजन, जो कि हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट आते हैं, प्लस सिक्किम। तो सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, ये जो आठ स्टेट्स हैं इसको बोलते हैं हम लोग नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट। फिर उसके बाद आपका ईस्टर्न प्लेन आएगा, जैसे वेस्ट बंगाल हुआ, बिहार हुआ, ईस्टर्न पार्ट ऑफ यूपी हुआ। देन सदर्न स्टेट आएगा, सेंट्रल रीजन आएगा, और इस तरह के जो है टोटल सिक्स रीजन हो जाएंगे। तो इसमें हाइट क्या है, इस ranging from region to region, तो मिनिमम हाइट 157 होना चाहिए सेंटीमीटर और मैक्सिमम that is 157 to 170। तो डिपेंडिंग अपॉन रीजन, अगर आप नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से हैं, हिली एरिया से हैं, तो हाइट का माप वो कम दिया हुआ है, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर में एक्सेप्ट कर लेंगे। लेकिन आप अगर मान लीजिए वेस्टर्न रीजन से हैं, प्लेन से हैं, जैसे पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, तो आपका मिनिमम हाइट जो है 170 सेंटीमीटर होना चाहिए। तो 157 सेंटीमीटर मतलब कि 5 फीट 3 इंच, 5 फीट का होता है 150 सेंटीमीटर, एक इंच में 2.5 सेंटीमीटर होते हैं, तो 5 फीट 3 इंच करीब करीब जो मिनिमम है, और जो प्लेन के लिए रखा हुआ है वो 5 फीट 8 इंच। रिमेंबर, यह मिनिमम है, मैक्सिमम का कोई लिमिट नहीं है। अगर आप प्लेन में मिनिमम हाइट दिया 170, तो आप 170, 72, 75, 180, 185 कुछ भी हो सकता है, तो अपर लिमिट जो हाइट के लिए नहीं होता है। इसके अलावा चेस्ट, आपका चेस्ट होता है, चेस्ट का मेजरमेंट 77 सेंटीमीटर सब जगह के लिए दिया हुआ है। वेट, आपका वेट जो है आपके उम्र और लंबाई पर डिपेंड करती है, दोनों का प्रोपोर्शन लेते हैं, उसके लिए स्टैंडर्ड चार्ट होते हैं, फिजिकल चार्ट, आप उसको इंटरनेट पर देख सकते हैं। आपका एज इतना है, आपका हाइट इतना है, तो आपका वेट कितना होना चाहिए। तो मिलिट्री उसी चीज़ को यूज करती है, करीब करीब वही चार्ट जो है मिलिट्री भी यूज करती है, आर्मी यूज करती है, तो उस हिसाब से आपका वेट होना चाहिए। और इसके लिए कोई लिमिट नहीं है कितने अटेम्प्ट करेंगे, कोई लिमिट नहीं है। एक बार अटेम्प्ट कीजिए, दो बार कीजिए, तीन बार कीजिए, जब तक आप एज लिमिट में हैं 21 साल तक, तब तक आप इसको बार बार अटेम्प्ट कर सकते हैं, कोई इसका लिमिट नहीं है। इसका प्रोसेस क्या है, पहले इसका नोटिफिकेशन आता है, आर्मी नोटिफिकेशन इशू करती है, वो आप एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में देख सक-, देख सकते हैं, लीडिंग न्यूज़पेपर में भी आ सकता आता है। और साथ ही साथ सबसे इम्पॉर्टेंट जगह इसको देखने का है आर्मी का वेबसाइट। तो आर्मी का वेबसाइट एड्रेस है W W W dot join Indian army dot nic dot in. इस पर आप जाएंगे, देखते रहिएगा, आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिलेगा, कब नोटिफिकेशन आ रहा है, कब फॉर्म भरने का है, कब एग्ज़ाम देने का है, इस तरह की चीज़ें आपको पूरी मिलेगी। तो 2024 का नोटिफिकेशन फरवरी में आया था, इसका एग्ज़ाम अभी अप्रैल में हो चुका है, तो ये एंट्री जो है क्लोज हो गई है 2024 की। इसमें 25,000 वैकेंसी थी। इसके पहले 2023 में वैकेंसी करीब 40,000 थी आर्मी में।
ये सब स्टार्ट हुआ था 2000 जून 2022 के बाद 22 के बाद जब सेंट्रल गवर्नमेंट में गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन लाया था, एक स्कीम लाई थी जिसको बोलते हैं अग्निपथ। तो अग्निपथ के अंदर ये वैकेंसी आई थी। तो पहली बार आर्मी में चालीस हज़ार लिए थे 2023 में फर्स्ट टाइम, 2024 में पच्चीस हज़ार ले चुके हैं, ख़त्म हो ले चुके, प्रोसेस में है, एग्ज़ाम हो चुका है। और हो सकता है इसका सेकंड टाइम एंट्री भी हो, तो सेकंड टाइम एंट्री के लिए आप अगस्त में देखिएगा वेबसाइट पर जाके आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। अगर अगस्त में नहीं आता है तो कंफर्म है कि अगले साल तो जनवरी फरवरी में पक्का आएगा, तो अगले साल के लिए भी आप तैयारी कर सकते हैं। तो उसके बाद में आप उसको ऑनलाइन जाएंगे, फॉर्म भरेंगे, उसमें करीब पाँच सौ रुपया फ़ीस होता है, ढाई सौ से पाँच सौ अलग अलग फ़ीस। कभी कोई जो आर्मी जो एग्जाम कर देती है पाँच सौ का फ़ीस है तो ढाई सौ भरने को बोलेंगे, तो उसको फॉर्म भरेंगे। उसके बाद में आपका एडमिट कार्ड आएगा। एडमिट कार्ड आने के बाद में आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा, एग्जामिनेशन होगा, जिसको बोलते हैं common entrance examination C E E Agniveer. ये उसके लिए अलग अलग सेंटर होंगे। आप जब फॉर्म भरेंगे तो उसमें अपना चॉइस देंगे आपको कहाँ से एग्ज़ाम देना है, लखनऊ से, दिल्ली से, बेंगलोर से, कलकत्ता से, चेन्नई से, तो उसके हिसाब से आपको सेंटर मिलेगा। ये ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है, आपको कंप्यूटर दिया जाएगा, कंप्यूटर पर आप इसको एग्ज़ाम देंगे। तो इसके लिए आपको सेंटर चुनना होगा और वहाँ पर जाके एग्ज़ाम देना पड़ेगा। इसमें कुल चार पेपर होते हैं, टोटल टाइम एक घंटे का होता है, एक ही पेपर होगा, उसमें चार सेक्शन होंगे। तो मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और जनरल नॉलेज। सो मैथ्स में पंद्रह क्वेश्चन, फिजिक्स में पंद्रह क्वेश्चन, केमिस्ट्री में दस क्वेश्चन, जनरल नॉलेज में दस क्वेश्चन, टोटल पचास क्वेश्चन आते हैं। हर क्वेश्चन में चार मार्क्स होता है, जितने आप सही करेंगे उसमें चार चार मार्क मिलेगा। सो पचास क्वेश्चन का अगर पूरा सही हो गया तो fifty into four, two hundred marks का टोटल होता है। इसमें आप गलत करेंगे तो निगेटिव मार्किंग होती है, एक क्वेश्चन गलत करेंगे तो एक मार्क्स कटेगा, सही का चार मार्क मिलेगा और रॉन्ग का एक मार्क माइनस होगा। क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करेंगे तो न तो मार्क्स मिलेगा न तो मार्क्स कटेगा। तो पास मार्क्स इसमें एट्टी रखा हुआ है, मिनिमम मार्क्स आपका एट्टी आना चाहिए दो सौ में, तभी आप इसको क्वालिफाई करेंगे और मेडिकल के लिए आपको बुलाया जाएगा। इसमें ग्रेस मार्क्स भी मिलते हैं कुछ लोगों को, कैटेगरीज को, जैसे जो आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन हैं, जो स्पोर्ट्स खेले हैं, जिन्होंने स्टेट लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, कंट्री लेवल पर, उनके लिए कुछ ग्रेस मार्क हैं। डिटेल आप देख लीजिएगा जा कर के वेबसाइट पर, करीब पंद्रह बीस मार्क्स ग्रेस मार्क्स मिलते हैं। तो अगर आपका आपका सिक्सटी मार्क्स आया है, ट्वेंटी ग्रेस मार्क्स मिला तो सीधे आप क्वालिफाई हो जाएंगे। इसके अलावा और भी ग्रेस मार्क्स मिलते हैं, जैसे कि जो वार विडो हैं उनके बच्चे हैं, son daughter of service person है या एक सर्विसमैन है, उनके लिए भी ग्रेस मार्क्स दिया हुआ है। तो पूरे पूरे फिजिकल पूरे फ़िज़िकल फिटनेस के बाद में जो इसके बाद में आपका फिजिकल फिटनेस आएगा। अगर आप क्वालिफाई होते हैं, आपका मेरिट में आता है, तब आप जा कर के उसको आपको बुलाया जाएगा मेडिकल के लिए। आपका मेडिकल होगा, फिर सिलेक्शन होगा और आप ट्रेनिंग के लिए जाएंगे। ट्रेनिंग दस हफ्ते से लेकर छः महीने की होती है, डिपेंडिंग अपॉन किस ग्रेड में जा रहे हैं। तो minimum is ten weeks, maximum is six month. और ट्रेनिंग के बाद में आपका सिलेक्शन होगा। ये नौकरी चार साल की होती है, जिसको बोलते हैं agniveer। चार साल के बाद अगर आपको परफॉर्मेंस अच्छा है और आर्मी को रिक्वायरमेंट है तो आपको रिटर्न कर सकती है। तो आर्मी क्या बोलती है कि 25 परसेंट लोगों को रिटर्न करेंगे और 75 परसेंट लोगों को रिलीज कर देंगे। तो अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा है, बिहेवियर अच्छा है, कंडक्ट अच्छा है, आपने आर्मी में सर्विस करते समय कोई परेशानी नहीं की है, लोगों को प्रॉब्लम नहीं किया है, आपका करेक्टर अच्छा रहा है, आपने कभी मारपीट नहीं किया है, अपने सीनियर के साथ कभी डिसोबीडियंस का केस नहीं किया है, जो लोग बोलते हैं उस काम को किया है, टाइम पर किया है, तो आपका सर्विस रिकॉर्ड अच्छा रहेगा और आपको रिटर्न कर सकते हैं परमानेंट जॉब के लिए। जब चार साल की नौकरी शुरू शुरू में होती है तो पहले साल आपको पगार मिलता है तीस हज़ार रुपया महीना, दूसरे साल तैंतीस हज़ार, thirty three thousand, third year thirty six thousand and fourth year you get forty thousand rupees per month. इसके अलावा आपको DA मिलेगा जो कि आज के रेट में फिफ्टी परसेंट है, बेसिक का फिफ्टी परसेंट, तो तीस हज़ार रुपये का फिफ्टी परसेंट मतलब पंद्रह हज़ार और। तो इस तरह से आपका DA मिलेगा हर महीने। इसके अलावा आपका फ्री फूड है, फ्री अकोमोडेशन है, ट्रैवलिंग अलाउंस है, ये सब चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। चार साल की सर्विस कंप्लीट हो गई है, आप जब रिलीज पर आएंगे तो आपको गवर्नमेंट जो है कुछ पैसे देगी, वो करीब करीब बारह लाख रुपए होता है। आपकी कुछ सेविंग भी दो तीन लाख होगी तो बारह लाख रुपए और दो तीन लाख और मिल जाइए, करीब पंद्रह पंद्रह लाख रुपया लेकर आप बाहर आएंगे। ये अच्छा अमाउंट है, इससे आप अपना छोटा मोटा बिजनेस कर सकते हैं। आप चाहें तो और लोन भी ले सकते हैं और आपको एक दूसरा कैरियर स्टार्ट करने का चांस मिलता है। रिमेंबर, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि डिफेंस में जाने के बाद वो निकलना चाहते हैं। पहले वाली स्कीम थी उसमें निकल नहीं सकते, क्योंकि आप डिफेंस ज्वाइन कर सकते हैं लेकिन डिफेंस से अपने आप आ नहीं सकते। आपको अगर सीरियस प्रॉब्लम घर में है, कुछ है, तो आपको उसके लिए डेथ सर्टिफिकेट देना पड़ेगा या आपको मेडिकली अनफिट होना पड़ेगा, तभी आपको आर्मी या नेवी या एयरफोर्स छोड़ती है। तो इस केस में एक अच्छी चीज़ है, जो लोग सोचते हैं कि नहीं हम तो गलती से आ गए, हमको बाहर जाना है, तो चार साल के बाद वो स्टेट में बाहर आ सकते हैं, जो कि जनरल पहले वाले एंट्री थी उसमें इस तरह का परमिशन नहीं था। आप एक बार अंदर चले गए तो आपको मिनिमम सर्विस करना पड़ेगा, छोड़ के भागेंगे तो पुलिस केस होगा, पुलिस आपको पकड़ के लाएगी और आर्मी के पास वापस कर देगी। तो ये इस तरह की चीज़ें जो है इसमें बेनिफिट्स हैं।
तो यह रहा आज का वीडियो agniveer technical और agniveer office assistant Indian army के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए, फॉरवर्ड कीजिए उन लड़कों को जो कि दसवीं, ग्यारहवीं या बारहवीं में पढ़ रहे हैं, जिन्हें इनकी ज़रूरत है, जो आगे नहीं पढ़ सकते हैं कुछ प्रॉब्लम से, जैसे फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, या जिन लोगों को आर्मी में आने का शौक़ है, जो देश की सेवा करना चाहते हैं, उनको फॉरवर्ड कीजिए। फिर इसी के साथ अगले वीडियो में मिलेंगे, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि अग्निवीर टेंथ और एट्थ पास करने के बाद जो ट्रेड्समैन जनरल ड्यूटी होती है वो क्या होता है, उसका रिक्रूटमेंट कैसा है। इसके साथ ही जय हिंद, मिलते हैं अगले वीडियो में।